नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jac board दसवीं बारहवीं रिजल्ट आज दोपहर दो बजे तक। Jharkhand academic council JAC board दसवीं और बारहवीं के साइंस का रिजल्ट मंगलवार को जारी कर दिया जाएगा, जबकि कॉमर्स और आर्ट्स का अगले दिन जारी किया जाएगा। इसे लेकर बोर्ड ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। jac board अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने बताया है कि कॉपियों के मूल्यांकन का काम निर्धारित समय में पूरा कर लिया गया। तैयारियों के अनुरूप समय पर मंगलवार को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बता दें, मुख्य अतिथि के रूप में शिक्षा विभाग के सचिव के रवि कुमार के शामिल होने की संभावना है। इस बार मैट्रिक और इंटर में करीब आठ लाख परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी है, जिसमें टॉपर छात्र छात्राओं को जैक के स्थापना दिवस पर सम्मानित भी किया जाएगा। पिछली बार रिजल्ट जून में प्रकाशित किया गया था। हम लगातार सेशनल को अपडेट करने में लगे हैं। बीते साल कोविड को लेकर परेशानी जरूर सामने आई थी, लेकिन अब हम लगातार बेहतर कर रहे हैं और सेशन को पटरी पर ला चुके हैं। हमारे छात्रों को अन्य संस्थानों में नामांकन में भी कोई परेशानी नहीं आ रही है। तकनीकी संस्थानों की तरह अब सामान्य ग्रेजुएट भी कर सकेंगे अप्रेंटिस, मिलेगा बारह हजार स्टाइपेंड। तकनीकी संस्थानों की तरह अब सरकारी विश्वविद्यालय एवं कॉलेजों में पढ़ने वाले स्नातक के छात्र भी अप्रेंटिस कर सकेंगे। उनकी न केवल अप्रेंटिसशिप कराई जाएगी, बल्कि उन्हें काम के बदले हर महीने निर्धारित स्टाइपेंड भी दी जाएगी। राज्य सरकार ने नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के तहत बीए, बीएससी, बीकॉम के अंतिम वर्ष उत्तीर्ण छात्रों का अप्रेंटिसशिप कराने का निर्णय लिया है। इससे छात्र छात्राओं का न केवल व्यवहारिक प्रशिक्षण मिलेगा, बल्कि उन्हें रोजगार प्राप्त करने में भी सुविधा मिलेगी। यह एक साल की अप्रेंटिसशिप राज्य में कार्यरत उद्योगों, लोक उपक्रमों के साथ साथ सरकारी कार्यालयों और विश्वविद्यालयों में कराई जाएगी। इसके लिए कॉलेज एवं विषयवार छात्र छात्राओं की संख्या निर्धारित की जा रही है। छात्र छात्राओं का चयन भारत सरकार की संस्था व्यवहारिक प्रशिक्षण बोर्ड पूर्वी भारत द्वारा किया जाएगा। विश्वविद्यालय के शिक्षक उतरे सड़क पर, छुट्टी में कटौती मामला। राज्य के विश्वविद्यालयों में राजभवन के निर्देश पर की गई ग्रीष्म अवकाश में कटौती के विरोध में विश्वविद्यालय के शिक्षकों का संगठित आंदोलन सोमवार को भी जारी रहा। शिक्षक सड़क पर उतर आए। इसमें उनके साथ बड़ी संख्या में विद्यार्थी भी शामिल हुए और अपना समर्थन देते हुए गर्मी की छुट्टी को शेड्यूल किए जाने का विरोध किया। विरोध प्रदर्शन में रांची विश्वविद्यालय, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के शिक्षक और अखिल भारतीय राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघ झारखंड प्रदेश के सदस्य शामिल थे। बड़ी संख्या में शिक्षिकाओं ने नए निर्देश के विरोध में आवाज बुलंद की है। बता दें, सोमवार को शिक्षकों का विरोध प्रदर्शन दोपहर अढ़ाई बजे डीएसपीएमयू मुख्य द्वार से शुरू हुआ, जहां बड़ी संख्या में शिक्षक जुटे।
पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से आठ दिन तक पूछताछ होगी। एनआईए की विशेष अदालत में टेरर फंडिंग मामले में गिरफ्तार पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को कड़ी सुरक्षा के बीच सोमवार को पेश किया गया। पेशी के बाद जांच अधिकारी ने दिनेश गोप से पूछताछ करने के लिए चौदह दिन की रिमांड पर देने का आग्रह करते हुए आवेदन दाखिल किया। दिनेश गोप के वकील सौरभ कुमार पांडे एवं राजेश कुमार सिन्हा ने एनआईए की रिमांड पर लेकर पूछताछ करने के लिए आवेदन का विरोध किया। दिनेश गोप के वकील ने कहा है कि इस मामले में पहले ही चार्जशीट दाखिल हो चुकी है, अब रिमांड पर पूछताछ की आवश्यकता नहीं है। वहीं गोप के वकील ने यह भी कहा है कि एक ही बार में चौदह दिनों की रिमांड पर नहीं लिया जा सकता। एनआईए के अधिवक्ता ने कहा है कि इस मामले में आगे की जांच की जा रही है, ऐसे में आरोपी से रिमांड पर पूछताछ की आवश्यकता है। दोनों पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने एनआईए को दिनेश गोप को आठ दिनों की रिमांड पर लेकर पूछताछ की अनुमति प्रदान कर दी है। सरकारी स्कूल भी बताएंगे हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षाओं में अपनी उपलब्धियां। निजी विद्यालयों की तरह सरकारी विद्यालय भी अब मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षाओं में अपने विद्यार्थियों की उपलब्धियों का प्रचार प्रसार करेंगे। वे इसकी जानकारी अभिभावकों को भी देंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को इसे लेकर आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। सचिव ने कहा है कि मैट्रिक, इंटरमीडिएट, कला, विज्ञान एवं वाणिज्य के प्रथम दसवीं उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को संबंधित प्रधानाध्यापक विद्यालय स्तर पर सम्मानित करेंगे। सचिव ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की दसवीं एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा का परिणाम मंगलवार को प्रकाशित होने की जानकारी जिला पदाधिकारियों को देते हुए कहा है कि सभी विद्यालय संबंधित परीक्षा में उपस्थित कुल परीक्षार्थियों की संख्या, उत्तीर्ण परीक्षार्थियों संबंधित अपनी उपलब्धियां अभिभावक गण को उपलब्ध कराएंगे। राष्ट्रपति के Jharkhand आगमन को लेकर Ranchi के यातायात व्यवस्था में बदलाव। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Ranchi आगमन को लेकर 24, 25 और 26 मई को शहर की यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। 24 से 26 मई तक बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से राजभवन तक, राजभवन से नामकुम और धुरवा न्यू हाई स्कूल जाने वाले मार्ग में राष्ट्रपति का कारकेट गुजरने के दौरान सामान्य यातायात पर रोक रहेगी। वहीं Ranchi के ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जामा की ओर से इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया गया। बता दें, Ranchi के ट्रैफिक एसपी हरीश बिन जामा की ओर से जारी निर्देश के अनुसार बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से लेकर राजभवन, नामकुम, धुरवा इलाके में सड़क की दोनों छोर पर वाहनों की पार्किंग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगर कोई व्यक्ति चिन्हित मार्गों के किनारे वाहनों की पार्किंग करता है तो उनके वाहन को जब्त कर लिया जाएगा। उस पर जुर्माना के साथ वाहन को उठाने में होने वाले खर्च भी वसूल किया जाएगा। Jharkhand कांग्रेस की नज़र एससी एसटी सीट पर। Jharkhand कांग्रेस ने कर्नाटक में एससी एसटी सीटों पर मिली शानदार जीत के बाद Jharkhand में भी इन आरक्षित सीटों के लिए तैयारी शुरू कर दी है। कार्यकर्ताओं को बूथ लेवल पर सशक्त बनाया जा रहा है। कमियों की जानकारी मांगी जा रही है ताकि आने वाले चुनाव में पार्टी आरक्षित सीटों पर अपना जनाधार मजबूत कर सके। बता दें, कर्नाटक विधानसभा चुनाव में मिली शानदार जीत से कांग्रेस गदगद है। पार्टी अपनी इस जीत की समीक्षा कर रही है ताकि जीत के मॉड्यूल को पूरे देश में लागू कर सके। कांग्रेस की कोशिश है कि कर्नाटक से जो विजयी रथ निकाला था उसे दूसरे राज्य तक भी पहुंचाया जाए। Jharkhand में भी कांग्रेस ने कुछ इसी विचार के साथ तैयारी भी शुरू कर दी है। राष्ट्रपति के आगमन को लेकर Ranchi में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। Ranchi में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन को लेकर Jharkhand पुलिस की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। राष्ट्रपति की सुरक्षा ट्रिपल लेयर होगी, जिसमें पाँच हजार जवानों की तैनाती की गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Ranchi आगमन को लेकर पुलिस अपनी तैयारियां पूरी करने में लगी हुई है। Ranchi पुलिस के द्वारा राष्ट्रपति की सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। राष्ट्रपति की सुरक्षा में पाँच हजार जवानों की तैनाती की गई, इसमें अट्ठाईस सौ जवानों को ट्रैफिक में लगाया गया है। बता दें, राष्ट्रपति की सुरक्षा में कोई चूक न हो, इसे देखते हुए पूरे शहर की निगरानी सीसीटीवी से की जाएगी। इसके लिए पुलिस कंट्रोल रूम में एक टीम तैनात की गई है। वहीं राष्ट्रपति का कारकेट जिस मार्ग से गुजरेगा वहां पर तीन लेयर की सुरक्षा रहेगी। राष्ट्रपति की सुरक्षा में नौ आईपीएस के अलावा पंद्रह डीएसपी, पंद्रह इंस्पेक्टर, बीस दरोगा के अलावा दो हजार से अधिक अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है। साथ ही साथ सुरक्षा में बम निरोधक दस्ता के अलावा जैप, आईआरबी, रैप और जगुआर की टीम को भी तैनात किया गया है। कोरोना लॉकडाउन में Jharkhand में नहीं चला था लोग। Jharkhand में कोरोना के कारण जब लॉकडाउन लगा था तब उस दौरान एक भी दिन राज्य में लू या हीट वेव नहीं चला था, लेकिन इस साल राज्यवासी हीट वेव से परेशान हैं। बता दें, राजधानी Ranchi सहित पूरे राज्य में भीषण गर्मी पड़ रही है। तपती गर्मी और तेज पछुआ हवा की वजह से हलक सूख रहा है। लोग गन्ना, फल के जूस या आइसक्रीम, ठंडा पानी पीकर गर्मी को मात देने की कोशिश करने में दिख रहे हैं। फिल्म द केरल स्टोरी देखने के बाद महिलाओं ने कहा कि Jharkhand की लड़कियों को भी सुरक्षित रहने की जरूरत। सामाजिक कार्यकर्ता की पहल पर Ranchi में फिल्म द केरला स्टोरी का प्रदर्शन हुआ और थिएटर में महिलाओं को मुफ्त में ये फिल्म दिखाई गई। सिनेमाघर के बाहर आई महिलाओं ने एक सुर में कहा है कि Jharkhand की महिलाओं को भी सुरक्षित रहने की जरूरत है। इसकी कहानी से कई सीख मिलती है। बता दें, इस सिनेमा को बड़े पर्दे पर देखने के लिए हर वर्ग के लोगों में उत्सुकता है। फिल्म में दिखाई गई घटनाओं को आम जन तक पहुंचाने के लिए राजधानी के कई सामाजिक कार्यकर्ता महिलाओं को मुफ्त में ये फिल्म दिखा रहे हैं। धन्यवाद।